Hello friends, welcome to smart Naukri. Dosto आज की इस video में हम बात करेंगे लेटेस्ट अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस खबर में हम आपको बताने वाले हैं रेलवे की तरफ से आपको मिला है बहुत ही बड़ी खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, आज है आठ अप्रैल और आप देख रहे हैं स्मार्ट नौकरी चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की देश दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़। उससे पहले बात कर लेते हैं एक छोटी सी कोरोना वायरस के अपडेट के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बता दूं, देश भर में इस समय जो है कोरोना ने जो है अपना पूरा पैर पसार लिया है। जी हाँ दोस्तों, पूरे देश में इस समय पाँच हज़ार दो सौ से ज़्यादा जो है कोरोना के मरीज पाए जा चुके हैं और उनमें सबसे ज़्यादा यानी कि अगर सबसे ज़्यादा संख्या अगर किसी राज्य की है तो वो है महाराष्ट्र के, जहां पे लगभग ग्यारह सौ के आसपास में जो है ये आंकड़े पहुंच चुके हैं। तो ज़्यादा दोस्तों आप समझ सकते हैं कि पूरे देश में जो है कोरोना वायरस किस प्रकार तेजी से फैल रहा है। इसी बीच जो है सरकार ने एक बहुत बड़ा आदेश दिया है रेलवे सरकार को कि जो यात्री, जी हाँ दोस्तों, जो यात्री यानी जो पैसेंजर्स जो परेशान है, जो अपने देश यानी अपने गाँव देश से दूर है, यानी अपने शहर से दूर है, अपने घर से दूर है, उन्हें पहले सबसे पहले जो है उनके घर पर पहुंचाया जाए। जी हाँ दोस्तों, ये सरकार की जिम्मेदारी है, इसलिए सरकार ने कड़ा फैसला लिया है कि किसी भी प्रकार यानी कि जैसे ही ट्रेन चालू होगी तो सिर्फ तीन दिन में जो है सभी को ले जाना नामुमकिन के बराबर है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही बड़ी खबर है आप सभी के लिए कि तीन दिन में आप खुद ही समझ लीजिए कि तीन दिन में अगर इतनी सारी ट्रेनें चलेंगी नहीं तो तीन दिन में सब लोग कैसे पहुँच पाएंगे अपने अपने घर। इसलिए सरकार ने फैसला किया है कि ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जाए और ट्रेनों में जो है भीड़ कम हो। जी हाँ दोस्तों, यानी कि सोशल डिस्टेंसिंग को भी मेंटेन करना है, एक ही जैसे लोगों को एक साथ जो है ट्रेन में नहीं भरना है, इसलिए जो है आराम आराम से जो है कम कम जो लोगों को जो है एक एक डब्बे में डाला जाएगा। यानी जहाँ तीन सौ पैसेंजर की जगह थी वहाँ पे सौ पैसेंजर जाएंगे और जहाँ पे दस पैसेंजर बैठते थे वहाँ पे सिर्फ दो पैसेंजर बैठेंगे, यानी कि काफ़ी जो है जगह रहेगी कंपार्टमेंट में, ताकि जो है ये बीमारी आप जो फैले ना। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए क्या होगा कि संख्या जब ज़्यादा हो जाएगी लोगों के जाने की और ट्रेन में जगह कम, इसलिए ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जाएगी और जो डेट था तीन दिन का, जो वो डेट को बढ़ा के जो है पूरे पंद्रह दिन कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह दिन में लगभग जो है सभी ट्रेनें चलेंगी और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है जिनको ज़रूरत है उन सभी को उनके इनके घर पहुंचा जाएगा। पूरे देश में आप चाहे कहीं पर भी हो, चाहे आसाम में हो, चाहे बिहार में हो, चाहे महाराष्ट्र में हो, चाहे गुजरात में हो, चाहे कर्नाटका में हो, चाहे तमिलनाडु में, आप कहीं पर भी हो, आपके सभी राज्यों में, जी हाँ दोस्तों, आपके सभी राज्यों में जो है ट्रेनों की सुविधा को जो है बहरहाल किया जा रहा है। रेलवे ने पूरी कमर कस ली है। जैसे ही पंद्रह अप्रैल को लॉकडाउन खत्म होगा, सरकार की तरफ से हरी झंडी दिखाई जाएगी, उस उसी दिन से आपको टिकट मिलना स्टार्ट हो जाएगा और बुकिंग भी हो जाएगी। और जी हाँ दोस्तों, बिना बुकिंग के आपको जो है रिजर्वेशन के आपको जाने नहीं दिया जाएगा। यानी कि इसमें खास बंदोबस्त किया गया है कि ज़्यादा भीड़ इकट्ठा ना हो, यानी कि चालू में सेक्टर में जैसे कि काफ़ी लोग एक साथ भर के जाते थे वैसा नहीं होगा। तो यानी कि एक डब्बे में जहाँ एक से बहत्तर तक आपने सीटें पड़ी होंगी, कभी भी एक डब्बे में जो है एक से बहत्तर स्लीपर की सीटें होती है, लेकिन अब जो वो है वो कम कर दी जाएंगी, यानी सिर्फ चालीस से तीस लोगों के बीच में जो है ये आंकड़े रहेंगे, यानी कि जो है कंपार्टमेंट में काफ़ी ज़्यादा जगह दी जाएगी। तो इसका मतलब ये होता है कि अगर एक ट्रेन में जहाँ पाँच सौ यात्री का सफ़र करते थे, अब वहाँ पर एक पूरी ट्रेन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा ढाई सौ या दो सौ के लोग ही आपको दिखाई देंगे। तो इसका फ़र्क ये पड़ेगा दोस्तों कि रेलवे को क्या करना होगा कि वो अपनी जो है ट्रेनों की संख्या को बढ़ाना होगा। अगर उन्हें सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना है, लोगों में भीड़ जमा ना हो और लोगों को घर पहुँचाना हो सुरक्षित, तो वो अपनी ट्रेनों की संख्या को बढ़ाएंगे और ट्रेनों में जो है कम कम लोगों को बैठाया जाएगा और साथ में आपको जो है एक सिक्योरिटी गार्ड के साथ, ताकि रास्ते में भीड़ जमा ना हो पाए। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खुशदायक होगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो और इसको शेयर जरूर करना दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much. मिलते हैं अपने अगली खबर में एक ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के साथ।